हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome. तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? भाई आज की इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं मिर्च की फसल पर पहले पांच स्प्रे। जो मिर्च की क्रॉप है इस फसल पर पहले पांच स्प्रे काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि कोई ऐसी वैसी यदि हम शुरुआती चरणों पर ऐसी वैसी दवाइयों का स्प्रे कर देते, कोई हैवी डोज वाली, कोई हैवी केमिकल्स रेंज वाली यदि दवाइयों का स्प्रे हम ले लेते हैं तो हमारी मिर्च की फसल पर उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाता है और पत्तों पर भी बुरा असर पड़ जाता है। तो मिर्च की फसल पर वायरस जैसी समस्या ना आए, सकिंग पेस्ट ना बढ़ पाए, क्योंकि मिर्च की फसल पर वायरस को फैलाने का काम रस चूसक कीट वाइट फ्लाई करती है। तो रस चूसक को भी हमको कंट्रोल करना है। हमारी मिर्च की फसल जो बढ़वा ले रही है वह भी चाल ठीक तरीके से पकड़े रहे और शुरुआती फंगस जब आते हैं तो उसको हमको नियंत्रण करने के लिए शुरुआती चरणों के शुरुआती अवस्था पर फंगस को कैसे हमको रोकना है और साथ ही कीटों की रोकथाम किस प्रकार करना है और पत्ते भी हरे भरे रहें और जो हमारी मिर्च की फसल है उसकी वेजिटेटिव बढ़वार भी काफ़ी अच्छी रहे, रूट जोन जो होती हैं वह भी ठीक तरीके से अपना भोजन बनाएं, जाइलम और फ्लोएम की जो प्रोसेस है वह भी तेज रहे। तो मिर्च की फसल पर पहले पांच स्प्रे बहुत ही ज़रूरी हैं। तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं मिर्च की फसल पर पहले पांच स्प्रे। और यदि आप जानकारी चाहते हैं कि मिर्च की फसल पर ए टू जेड जानकारी, तो कुछ टाइम पहले ही हमने वीडियो अपलोड की है जिसमें प्लांटेशन से लेके हार्वेस्टिंग तक, नर्सरी तैयार करने से लेके उन्नत वैरायटी तक और सिंचाई से लेके ड्रिप इरिगेशन तक संपूर्ण जानकारी चैनल पर अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। यदि कोई किसान भाई ऐसे भी हैं जो विदाउट ड्रिप मल्चिंग की खेती कर रहे हैं, एकदम साधारण तरीके से खेती कर रहे हैं, तो हमने कुछ टाइम पहले ही खाद का शेड्यूल की वीडियो भी अपलोड की है। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप विजिट कर सकते हैं यूट्यूब में the advance agriculture YouTube channel के नाम से, आपको ढेर सारी मिर्च से रिलेटेड वीडियो मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं मिर्च की फसल पर पहला स्प्रे। अब मिर्च की फसल जैसी ट्रांसप्लांट पौध रोपाई से दस दिन की होती है तो हम स्प्रे चालू कर देते हैं। अब पहले स्प्रे पर हमको इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट ई सी इंसेक्टिसाइड आती है, किसी भी कंपनी की आप ले सकते हैं, छः एम एल लेना है। और जो हम डोज बताएंगे पूरा का पूरा डोज पंद्रह लीटर की दर से बताएंगे। जो पंद्रह लीटर सोलह लीटर का पंप आता है उसके हिसाब से ही हम आपको डोज बतलाने वाले हैं। तो पंद्रह लीटर पानी में इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट ई सी इंसेक्टिसाइड छः एम एल लेना है और कार्बेंडाजिम प्लस मैंकोजेब तो जो फफूंदनाशक आती है साफ फंगिसाइड पचास ग्राम लेना है। पंद्रह लीटर पानी में मिक्स करके आपको प्रति पंप की दर से स्प्रे कर देना है।
अब इसके अलावा बात करते हैं सेकंड स्प्रे के बारे में। तो पौध रोपाई से हमारी मिर्च की फसल लगभग बीस दिन के आसपास की होती है, तो हमको सेकंड स्प्रे करना चाहिए। अब सेकंड स्प्रे पर जब हमारी मिर्च की फसल बीस दिन की होती है तो रस चूसक कीटों के साथ साथ हमको लगता है कि हमारी मिर्च की फसल और तेज़ी से बढ़वा ले, एक शानदार प्लांट ग्रोथ प्रमोटर क्वांटिस को ले सकते हैं और लांसर गोल्ड जिसमें एसिफेट और इमिडाक्लोप्रिड का कॉम्बिनेशन है। अब जो लांसर गोल्ड आता है इसको लेना है आपको चालीस ग्राम और Syngenta company Quantis plant growth promoter लेना है। एक टॉनिक की भांति भी काम करता है, एक प्लांट ग्रोथ प्रमोटर की भांति काम करता है। तो क्वांटिस को लेना है चालीस एम एल, लांसर गोल्ड को चालीस ग्राम। इन दोनों को मिक्स करके पंद्रह लीटर पानी में ठीक तरीके से घोलकर स्प्रे कर दीजिए। ये था सेकंड स्प्रे। थर्ड स्प्रे पर हम ले रहे हैं एमामेक्टिन बेंजोएट पाँच परसेंट एस जी इंसेक्टिसाइड पंद्रह लीटर पानी में आठ ग्राम और एक और प्लांट ग्रोथ प्रमोटर का हम स्प्रे कर रहे हैं पोषक सुपर और एक फफूंदनाशक रिडोमिल गोल्ड फंगिसाइड पंद्रह ग्राम। पोषक सुपर बीस M L, Ridomil gold fungicide पंद्रह ग्राम और एमामेक्टिन बेंजोएट पंद्रह लीटर पानी में आठ ग्राम। इन तीनों को मिक्स करके पंद्रह लीटर का जो पंप आता है उसके हिसाब से हम स्प्रे कर दे रहे हैं। इसके अलावा जब हमारी मिर्च की फसल पौध रोपाई से फोर्थ स्प्रे के बारे में बात कर रहे हैं, चालीस दिन के आसपास की होती है टी पी से, तो हमको फोर्थ स्प्रे में हम ले सकते हैं वायर कंपनी की एंट्राकॉल फंगिसाइड पैंतीस ग्राम। अब एंट्राकॉल फंगिसाइड पर जो कॉम्बिनेशन है प्रोपीनेप सत्तर परसेंट आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, एंट्राकॉल फंगिसाइड पैंतीस ग्राम। इसके साथ क्रिस्टल की एवासीन। अब एवासीन का काम होता है मकड़ी की रोकथाम करना, क्योंकि मिर्च की फसल पर माइट्स को भी रोकना उतना ही ज़रूरी है जितना वाइट फ्लाई को रोकना। इसके साथ एसिटामिप्रिड twenty percent S P insecticide को लेना है आठ ग्राम। पंद्रह लीटर पानी में एंट्राकॉल पैंतीस ग्राम, एवासीन पंद्रह एम एल और एसिटामिप्रिड आठ ग्राम की दर से पंद्रह लीटर पानी में घोलकर स्प्रे आप कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं फिफ्थ स्प्रे के बारे में। तो पांचवा स्प्रे हमको करना है पौध रोपाई से जब हमारी मिर्च की फसल टी पी से पचास दिन के आसपास की होती है तो पांचवा स्प्रे हम ले सकते हैं। अब पांचवें स्प्रे पर हम डाइमेथॉइड थर्टी परसेंट ई सी बीस एम एल लेना है। जैसे रोगोर आती है मार्केटिंग नाम, और भी कई company dimethoate thirty percent E C दे रही हैं। तो पंद्रह लीटर पानी में बीस एम एल, साफ फंगिसाइड तीस ग्राम और फेंटाक प्लस टॉनिक, क्योंकि जब हमारी मिर्च की फसल पचास दिन के आसपास की होती है तो फ्लावरिंग स्टेज पर आ जाती है। फेंटाक प्लस टॉनिक को हमको लेना है दस एम एल। इन तीनों को मिक्स करके पंद्रह लीटर पानी में घोलकर प्रति पंप की दर से स्प्रे आपको कर देना है। तो ये थे पांच स्प्रे जो मिर्च की फसल पर शुरुआती चरणों पर यदि आप स्प्रे करते हैं तो मिर्च की फसल स्वस्थ रहेगी, वायरस मुक्त रहेगी, कीट मुक्त रहेगी और फंगस भी नहीं आएंगे और जो मिर्च की फसल की चाल है, बढ़वार है, वह भी सही तरीके से होगी। मिर्च की फसल पर आपको एक बात याद रखना स्प्रे करते समय कि जो आप स्प्रे दवाइयों कर रहे हैं, यदि शुरुआती चरणों पर यानी ट्रांसप्लांट से चालीस पचास साठ दिनों तक आप यदि महंगी दवाइयों का स्प्रे कर लेते हैं तो महंगी रेंज वाली जो दवाइयों को स्प्रे करने के बाद फिर आपकी जो सस्ती रेंज वाली दवाइयाँ होती हैं फिर वह दवाइयाँ काम नहीं करेंगी। यदि आप शुरुआती चरणों पर हैवी डोज वाली हैवी रेंज वाली दवाइयों का स्प्रे कर लेते हैं तो फिर बाद में सस्ती दवाइयाँ काम नहीं करेंगी, जिससे लागत और भी बढ़ जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है कि शुरुआती चरणों पर आपको पहले सस्ती और मीडियम रेंज की दवाई स्प्रे करें और थोड़ा थोड़ा आप महंगी की ओर जा सकते हैं, जिससे आपकी जो लागत है वो भी कम लगे और कीटों को भी आप आसानी से कंट्रोल और रोकथाम कर पाएँ। यदि आपकी मिर्च की फसल वायरस जैसे रोगों से ग्रसित है तो हमने कुछ टाइम पहले ही वायरस पर मिर्च की फसल पर कुछ टाइम पहले ही चैनल पर वीडियो अपलोड की है। वीडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website advance agriculture dot in पर भी विजिट कर सकते हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद एंड नमस्कार।